डीपीडीसी फंड को लेकर विधायक गिरीश व्यास इन्होंने सरकार को आड़े हाथ लेते हुए फंड के नियोजन में जो लापरवाही हुई है इसका तीव्र रोष व्यक्त किया। पिछले सप्ताह में हुई डीपीडीसी मीटिंग में भाजपा के कोई भी विधायक वहां पर मौजूद नहीं थी, लेकिन अब की बार हुए डीपीडीसी मीटिंग ऐसा देखा गया कि पिछले 2019-20 के डीपीडीसी में 777 करोड़ मंजूर किए थे। उस समय में खर्चा उस समय में खर्चा 756 करोड़ हुआ था। तकरीबन सत्तानवे प्रतिशत खर्चा पिछले डीपीडीसी की कमेटी में पिछले पालक मंत्री के कार्यकाल में हुआ। corona का नाम आगे बढ़ाकर नियोजन से कोसों दूर ऐसी सरकार अकार्यक्षम सिद्ध हो रही है, ऐसी जानकारी विधायक गिरीश व्यास इन्होंने पत्रकारों के समक्ष दी है। बाइट गिरीश व्यास। विधायक गिरीश व्यास द्वारा जो आरोप सरकार पर लगाए गए हैं वो काफी चिंता का विषय बना हुआ है। विकास कामों को लेकर हमेशा ही सत्ता पक्ष और विरोधियों की ये बातें होना स्वाभाविक है, लेकिन सत्ता पक्ष और विरोधियों की राजनीतिक नोकझोंक में राज्य के, शहर के और ग्रामीण की जनता का बड़ा नुकसान हो रहा है। आखिरकार कब जनता को न्याय मिलेगा और डीपीडीसी फंड का सही इस्तेमाल कब होगा, इस ओर जनता की निगाहें लगी हुई है। कैमरा पर्सन राजकुमार मोड़ के साथ संजय मीरे, BCN news, nagpur.
मागच्या जानेवारीला झालेल्या डी पी डी सी बैठकीमध्ये भारतीय जनता पक्षाचे कुठलेही आमदार त्या ठिकाणी उपस्थित नव्हते आणि त्यावेळेला जुन्या सरकारवर टीका करताना अधिकाऱ्यांना सांगण्यात आलं की नवीन गतीनं काम करा आणि या गतीनं काम करण्यासाठी पालकमंत्र्यांनी मोठ्या टीका करताना उद्देशून बोलल्यानंतर जेव्हा आज या डी पी डी सीच्या बैठकीपर्यंत आम्ही आलो तेव्हा असं बघितलं की मागच्या एकोणीस वीसच्या डी पी डी सीमध्ये सातशे सत्याहत्तर कोटी रुपये एकंदर त्यावेळेला तिथे प्रस्तावित आणि मंजुरीचे होते, तर खर्च त्यावेळेला सातशे छप्पन्न कोटी झाला, म्हणजे जवळपास सत्त्याण्णव टक्के खर्च मागच्या डी पी डी सीच्या कमिटीत मागच्या सरकारच्या मागच्या पालकमंत्र्यांच्या कार्यकाळात झाला. त्या अनुषंगानं corona जरी असला तरी त्या संदर्भामधला प्रशासन शून्य आणि कुठलंही नियोजन नसलेलं सरकार आणि त्या पद्धतीने इथे जेव्हा आलं तेव्हा अशी स्थिती आली की यावेळेला केवळ चौतीस रुपये, चौतीस कोटी रुपये खर्च झाला आणि या चौतीस कोटी रुपये खर्च झाल्याचे जेव्हा आम्ही आज प्रश्न विचारला तेव्हा त्यांनी सांगितलं की येणाऱ्या याच्यामध्ये हे जे पाचशे छत्तीस कोटी रुपये अखर्चित राहिलेला आहे हा आम्ही दोन अडीच महिन्यामध्ये खर्च करू. वास्तविक एवढा मोठा निधी इतक्या लवकर सर्व प्रशासकीय बाबी पूर्ण करून या संपूर्ण खर्च होऊ शकत नाही, त्यामुळे केवळ विकासाच्या नावाच्या तोंडाला पानं पुसण्याचं काम इथलं नियोजन आणि हे सरकार करताय.